सो आज हम सर्वाइफ करने वाले एक ऐसी वर्ड में जो कि पूरा का पूरा डामेंड ब्लॉक्स का बनावा है यह सुनने में बहुत ज़्यादा एज़ी और मजदा लगता है लेकिन असल में यह बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होने वाले है क्योंकि यहाँ पे आपके डेली और हम लोग जब यहाँ पर स्पॉन हो थे तो हम लोग ने यहाँ पर एक नेधर पोर्टल स्पॉट किया तो थो थोड़ी देर के बाद हम लोग उस नेधर पोर्टल के पास पहुंच गये और उसका चेस्ट ओपन करते हम लोगो क्या मिला बहुत ज़्यादा एपिक लूट जैसे कि Obsidian, Flint and Steel and Golden Apple भी बड़ जो यहाँ पर गोल्ड ब्लॉक था उसका हम लोग कलेक्ट ने कर पहे तो उसका हम लोग बात में कलेट कर लेंगे and then हम लोग ने यहाँ पर बहुत सारे हेबिल्स कलेट किये सो अब यहाँ पर हेबिल्स कलेट करने के बाद टाइम था बहुत सारे वुट कलेक्ट करने का तो मैं चला गया and एक ट्री को चॉप करने लगा सो इनफ वूट होने का बाद मैंने एक क्राफ्टिंग टेबल और एक वुटन पिकाग्स बना लिया और मुझे बहुत साथ भूग लगी थी तो जितने सारे हेबिल्स से सब के मैंने ब्रेट बना लिये सो उसके बाद मैंने crafting table को collect किया और चला गया village लुटने के लिए और सामने मुझे दिख गया एक blacksmith का घर और भाई blacksmith का घर में बहुत ज़ादा O.P. loot हो सकती तो मैं चला गया जल्दी जल्द उसको collect करने के लिए सो एक side वाले घर से मुझे एक chest मिले जुसमें बहुत सारे papers थे and blacksmith के घर से भाई मुझे क्या मिल गया iron का pickaxe मतलब अब हम लोग diamond mine finally कर सकते हैं सो भाई हम तो बहुत ज़ादा खुश थे क्योंकि अब हम लोग कर सकते diamond mining बट अब रात हो रही थे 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 हम लोग चले के एक घर सोने के लिए and then finally सुभा हो चुकी थे और time था बिस वर्ल्ड का फायता उठाने का इसका मतलब इतने सारे जोगे हैं पर diamond के blocks से सबको collect करने का तो मैं जल्दी जल्दी हैं पर बहुत सारे diamond के blocks collect कर लिए and then बहुत सारे diamond के blocks collect करने के बाद हमने उन सबको diamond में convert किया and diamond के कुछ armors और थोड़े बहुत tools भी बना लिए so finally मैंने कुछ tools और armors भाई को भी दे दिये and then मैंने भी पहन लिया और भाई day 2 में हम लोगे पास आ गया था full diamond का armor हा मतलब यह कोई खास बात नहीं यह क्योंकि पूरा का पूरा world diamond का बना हुए लेकिन यह खुद का तारीफ करने में मजाई कुछ अलगे और हमने एक iron golem को toffee का लालेस दे के side में लेके आए and सुमणी में उसको निप्टा दिया बिचारा iron golem बहुत जादा भूका था लेकिन अब तो बिचारा वह iron golem ही नहीं है so vacuum cleaner जैसे इस पूरे village के loot को चूसने के बाद हम लोग निकल गए और एक village के तलाश में सारे bookshelves थे थोड़े बहुत bookshelves हमने भी उधार ले लिए मतलब इतने सारे bookshelves का वो क्या करेगा यार और यही पर खतम नहीं होता हमें उसका दोस्ट मिल गया और उसके पास भी बहुत सारे bookshelves थे तो उसको भी मैंने ले लिया और यहां पर देख सकते हमारे पास कितने सारे लूट है लेकिन अभी भी हमारी सांती नहीं होए थे क्योंकि अभी भी हमें बहुत कुछ लूटना था तो हम लोग इस village को भी छोड़के दूसरे village ढूडने के लिए चले गए और हमें यहां पर रास्ते में एक लावा पिट में मिल गया और इस world में लावा मिलना थोड़ा rare होता है तो हमने बहुत सारे यहां पर obsidian कलिट कली जैसे कि हम लोग ने दो पोर्टल एन इंचान्मेंट टेबल बना सके और मैं आपको यहां पर दिखाई रहा था कि अपने पास कितने सारे obsidian है और उसी टाइम पर भाई ने मेरो पर लावा फेक दिया भाई मैं जल्दी जल्दी पानी में कूद गया ने तो आज ही मर जाता सो मौत से बचके आने के बाद हम लोग चलेगा और एक सफर फे विलेज जुड़ने के लिए इस बार मैं केयरफूल था क्योंकि भाई कुछ भी कर सकता एक्दम पागल है थोड़ी देर एक्स्प्लोरेशन करने के बाद हमें यहाँ पे हे बेल्स मिल गया तो यहाँ पे जितने हो सगे हम लोग ने हे बेल्स कलेट कर लिए क्योंकि अल्री अपने इन्वेंटरी फुल था और यह विलेश थोड़ा बहुत अजीब था क्योंकि आप ही देखो ना यहाँ पे कितने सारे क्लेरिक के घर है मतलब एक दो तीन चार और वहाँ पे पांच मतलब पांच क्लेरिक के घर एक ही विलेज में यहाँ पे भी हमने बहुत सारे लूट कर लिए जैसे के स्मोकर कलेट कर लिए और बहुत सारे चेस भी ले लिए बट यह वाला जगा रहने के लिए अच्छा नहीं था तो हम लोग चले गये अपने पहले वाले विलेज में जहाँ पे हम लोग स्पॉन होई थे एंदन हमने यहाँ पे एक घर किराये पे ले लिया और वो घर बहुत ही जादा बखवास था और वहाँ पे जगा भी नहीं थी तो यहाँ पे हम लोग उस घर को रेनुवेट करने के लिए लगके हाँ करेंगे धर विलेज EM barrier living दिनत्वी तो यहाँ पे घर का का म कम्लेट करनेके बाद हम लोग चले गए एक कोबल स्टोन जेनेरेटर बना कियो अपने पास बहुत कम कहें और कों लोग स्टोन हम लोग लगने वाले के लिए Agora जितना हो सकें हम लोग ने का लिटकना स्टा करणे तो फानली बहुत देर के बैनत के बाद हम लोग नेники बहुत सारे को बस्स इसा की आप देख सकते हूं आप्पर पास यहां पर एक operated नहीं गुए अभी आप देख लोगा क्या क्या यहाँ पे hopper लगा और बागी सब कुछ कर दिया और अब बारे था यहाँ पे हम लोगों के लिए एक tree farm बनाने का तो उसके उपर भी काम करना हम लोगों ने start कर दिया कर दो पारे यहाँ पे ट्रीफ बन गें रेडी हो गया था और बहुत जादा यूस्फुल होने वाला था उसके बाद हमने सुचा कि अपने पास यहाँ पे बहुत सारे ट्रीज बहुत सारे कोबल स्टोन है तो क्यों ना एक विलेजर ट्रेडिंग हॉल बनाया जाए जहाँ प बस उसके बाद हमने विलेजर ट्रेडिंग हॉल बनाना स्टार्ट कर दिया झाला कर दिए तो प्रफानले अपना विलेजर ट्रेडिंग हॉल बनके यहाँ पर रेडियो गया तो हम लोग को यह बहुत जादा अच्छा लग रहाता मतलब आप ही देखो यार यहाँ पर चारो साइड में रूप से हैं and वो कनेक्टेड हैं यहाँ पर स्टोन ब्रिक्स है जालेजर अब बहार का काम तो अपना प्मपलीट हो गया था और बाहर का काम कमपलीट करने में हमें बहुत जादा रिसोस छेल लगे हैं तब हर बार हमने smelt करना पड़ा stone को and then बहुत सारा हम लोगों ने woodshop भी किया बढ़ मैं अब देख सकते हो यह सारी मैनत काम में आए क्योंकि अंत में यह बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था अब बाहर का काम तो हो गया था यहां पर complete बढ़ पूरा काम अभी भी complete नहीं हो था क्योंकि अभी सबसे मुश्किल काम पाकी था जो कि था विलेजर लाने का बढ़ कैसे भी करके हम लोगों ने यहां पर दो विलेजर लाए तो जब टक मैं अनको खाना दे रहा है और बता होाँ किए उट बहुत सारे वूड और बहुत सारे का मतलब बहुत सार तो चले उनको कलीट करते है सो हम लोगों ने बहुत सारे वुट कलेट कर लिए एंद इन सारे वुट को स्टेक्स में कनवर्ट किया और इस प्लेचर से बहुत सारी एम्रेंड में ट्रेडिंग कर लिए और यहाँ पर हम लोग स्टेक्स से ट्रेट करी रहता है और हम लोग सोच रहते कि और किस से हम लोग trade कर सकते हैं एंदन हमाई आईडिया है कि यह तो पूरा diamond का वर्ल है एक villager diamond से भी trade करता है तो हम लोग ने बहुत सारे diamond मिला है एंदन उससे बहुत सारे emerald की trade कर ली अब इतने सारे emerald होने के बाद हमने यहाँ पे बहुत सारे bookshelves स्ट्रेट कर लिये learnt rainbow तो मैं अपनी यहां पर पहली जकिए जो की दें श्रॉट कि कोईपी जुरुट तो मैंने उसको चेंज कर दिया और बाद मुझे लारा था बड़ यहां पर प्रॉबलम एक ही थी क्या अपने पस level नहीं तो हमने सुझे क्यों नहीं एक नेधर पोर्टल बनाया जाए और नेधर में जाके बहुत सारे level कलिट के जाए तो बस उसके बाद क्या था हम लोग चले गए एंद एक नेधर पोर्टल बना लिया तो नेधर पोड़र लाइट एफ करने के बाद हम लोग चले गए नेधर में एंड नेधर में स्पॉन होती हैं हम लोग कहाँ पे स्पॉन होए रेड वैली में जो कि बहुत जादा डेंजर्स होता है क्योंकि यहाँ पे हॉगल इंड रहते हैं जो कि आपको उच्छाल के वर्ड में क्योंकि अब लोग कर सकते हैं बहुत सारी इंचाइंट्मेंट है तो आपना स्वार्ड को भी इंचांट कर लिया एंट एंड हमें मिला फायर आश्पेकट जो कि बहुत ही ज़दा अच्छा होता है और बहुत देर ग्राइंदिंग और इंचांट्मेंट करने के तो sword और pickaxe का तो आपको पता ही है and axe and shovel में भी हमें efficiency मिल गई so enchantment complete करने के बाद हम लोग आ गए and then एक बंदे को हम लोग यहाँ पे mending वाला बनाना चाहते थे and then finally बहुत जादा महनत कने के बाद एक बंदा यहाँ पे mending वाला बन गया तो हमने इसे दो mending के book trade कर लिए so अपने पास अब mending थी तो मैं चला गया उसको लगाने के लिए अपने sword और pickaxe में यहाँ पे हम लोग को एक बात पता चली कि अपने पास तो irony नहीं है अन्विल बनाने के लिए तो बस और क्या था एक iron farm बनाना हम लोग start कर दिए so finally अपना iron farm यहाँ पे बनके ready और यह बहुत ही जाद ओपीली काम कर रहा है तो यहाँ पर हम लोग iron farm को एक करी रहते हैं यहाँ हमें क्या मिल गया एक wandering trader जो कि हमें literally literally sugar cane sell कर रहा था तो अगर आपको नहीं पता तो मैं पता देता हूं कि इस world में आपको sugar cane मिलना literally impossible मतलब आप ढूंड के शुगर के निकाले नहीं सकते तो यह अपने पास एक golden opportunity थी तो बस और क्या था अपना इस मौके का फायदा उठाते हुए मैंने भाई को बला कि जल्दी जल्दी अपने अपने और पिक एक्स पे इंचैन्मेंट लगा लिए यह सब होने के बाद अब हमें चाहिए था एक घर जहां पर हम लोग रह सके एकदम आराम से तो बस घर के लिए हम लोग material का लिट करना स्टार्ट कर दिये सो फाइनली बहुत जादा टाइम एंड ग्राइंडिंग के बाद अब फाइनली टाइम था कि हम लोग अपना घर बना सकें क्योंकि आप देखो वह अपने पास सारे मेटरियल थे जो के घर के लिए इंपोर्टेंट है एंड इसको कलेट करने में हमें बहुत ही जादा टाइम लग गया यार एंड इन उसके बाद हमने घर बनाना शुरू कर दिया में बना सकते लोग ऑच्धने पास देखो में लग भी में लग रखाने लोग अग्धने लोग एंड बना सूब तेखो तो फानली बहुत देर के बाद अपना घर बनके यहाँ पे रेडी है और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ अपने घर को इन 3, 2, 1 and go by boom बहुती ज़ादा अच्छा लग रहा अपना घर अपना घर अपना घर आपके ज़रू बताना आप इस घर को 10 में से कितना रेड देना च चाहूंगा कि अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो दिल्चे शुक्रिया यार इतना दू देखने के लिए और अगर आपको पसंद आ रहा है तो लाइक कर देना अगर आपको मन है तो and subscribe कर देना अगर आपको अच्छा लग रहा है तो अपना घर यहां पे आप अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना चाहिए तो subscribe कर देना और आप यह सब वीडियो भी देख सकते हैं क्योंकि यह सब वीडियो भी बहुत ज़ादा ओपी है